नमस्कार, इस वीडियो में आप Class9 Mathematics अप्रैल 2021 के क्वेश्चन पेपर के सेक्शन ए के क्वेश्चन नंबर 11 टू 20 को समझेंगे। आइए अब हम इन क्वेश्चंस को वन बाय वन सॉल्व करते हैं। आइए अब हम क्वेश्चन नंबर 11 को सॉल्व करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 11, समीकरण x minus two y is equal to four का हल है। अब हमारे पास चार ऑप्शन में बिंदु दिए गए हैं, हमने देखना है कौन सा बिंदु इस समीकरण का हल है। अब ये चारों ऑप्शन में जो मान दिए गए हैं वो इस समीकरण में हम रख करके देखते हैं। इस मान पर लेफ्ट हैंड साइड बराबर राइट हैंड साइड आ जाएगी, वही इस समीकरण का हल होगा। तो आइए सबसे पहले हम ऑप्शन ए में जो मान दिया गया है उसको हम समीकरण की लेफ्ट हैंड साइड में रखते हैं। तो लेफ्ट हैंड साइड हमारे पास क्या है, लेफ्ट हैंड साइड है एक्स माइनस टू वाई है। तो ऑप्शन ए में जो हमारे पास है बिंदु दिया गया है, इसमें x का मान क्या है, जीरो है, यानी x निर्देशांक जीरो है और y निर्देशांक क्या है, टू है, यानी x is equal to हमारे पास जीरो और y is equal to क्या है, टू है। तो x की जगह हम जीरो रखेंगे, माइनस टू, y की जगह टू रखेंगे। तो इसको सॉल्व करते हैं तो ये हमारे पास कितना आएगा, माइनस टू की टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो minus four, zero minus four कितना आएगा, माइनस फोर आएगा। और राइट हैंड साइड में हमारे पास क्या है, फोर है, तो minus four not equal to four होता है, यानी ये दोनों साइड बराबर नहीं है, यानी लेफ्ट हैंड साइड बराबर नहीं है राइट हैंड साइड के। तो जो ऑप्शन ए में जो मान दिया गया है ये इस समीकरण का हल नहीं है। अब हम ऑप्शन बी में जो मान दिया गया है हम ये मान समीकरण एक की लेफ्ट हैंड साइड में रखते हैं। तो यहाँ पर x बराबर हमारे पास कितना है, फोर है, और y का मान हमारे पास इसमें क्या है, जीरो है, यानी शून्य है। तो ये हम इसके लेफ्ट हैंड साइड में रखते हैं। तो x की जगह फोर माइनस टू, y की जगह जीरो। तो इसको सॉल्व करते हैं तो फोर, टू की जीरो से मल्टीप्लाई करें जीरो, यानी माइनस जीरो होगा, इक्वल टू कितना आ गया, फोर आ गया। Four minus zero is equal to four आया। ये क्या है हमारे पास राइट हैंड साइड है। तो इस प्रकार left hand side is equal to क्या हो गई, राइट हैंड साइड हो गई है। तो इस प्रकार जो बी में जो मान दिया गया है ये इस समीकरण का क्या है, हल है। तो इस प्रकार ऑप्शन बी बिल्कुल सही है। तो अब हमें ऑप्शन सी और डी में जो मान दिया गया है इनको हमें इसमें रख करके देखने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि हमें आंसर मिल गया है। इस प्रकार हमने क्वेश्चन नंबर 11 को सॉल्व किया। आइए अब हम क्वेश्चन नंबर 12 को सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर 12, क्वेश्चन नंबर 12 में है बिंदु फोर वन किस रेखा के समीकरण को संतुष्ट करता है। तो ये हमारे पास चार ऑप्शन में रेखाओं के चार समीकरण दिए गए हैं। हमने देखना है कि ये बिंदु कौन सी रेखा को संतुष्ट करता है। इस बिंदु में x का निर्देशांक फोर है और y का निर्देशांक क्या है, वन है, यानी x is equal to हमारे पास फोर और y is equal to क्या है, वन है। ये जो मान है हम सभी समीकरण में रख करके देखेंगे और जिस समीकरण में लेफ्ट हैंड साइड बराबर राइट हैंड साइड आ जाएगी उसी समीकरण को ये बिंदु संतुष्ट करेगा। तो सबसे पहले हम ऑप्शन ए में लेफ्ट हैंड साइड क्या है हमारे पास, x प्लस टू वाई है। तो x प्लस टू वाई में हम x is equal to क्या रखते हैं, फोर, और y की जगह हम हैं टू इंटू वन, तो four plus two into one कितना हो गया, टू, और प्लस फोर कितना हो गया हमारे पास, सिक्स हो गया। और राइट हैंड साइड में हमारे पास क्या है, फाइव है। तो ये लेफ्ट हैंड साइड बराबर नहीं है राइट हैंड साइड के। इस प्रकार ये बिंदु जो है इस रेखा के समीकरण को संतुष्ट नहीं करता। अब हम ऑप्शन बी में लेते हैं। तो ऑप्शन बी में भी हमारे पास क्या है, x plus two y is equal to minus six है। तो x प्लस टू वाई की वैल्यू हमने क्या निकाली है, सिक्स निकाली है, और यहाँ पर राइट हैंड साइड में क्या है हमारे पास है, माइनस सिक्स है। तो ये भी सिक्स है, वो माइनस सिक्स के बराबर नहीं होता। तो इस प्रकार ये बिंदु इस रेखा के समीकरण को भी संतुष्ट नहीं करता। ऑप्शन सी में है x plus two y is equal to six. तो x plus two y में हमने x is equal to four और y is equal to one रख करके जो वैल्यू ज्ञात की है वो सिक्स आई है। तो इस प्रकार ये क्या है, six is equal to six है। तो यानी left hand side is equal to right hand side है। तो यानी ये जो बिंदु है इस रेखा के समीकरण को संतुष्ट करता है। तो इस प्रकार ऑप्शन सी बिल्कुल सही है। ऑप्शन डी में x plus two y is equal to sixteen है, यानी x प्लस टू वाई की वैल्यू सिक्स है और राइट हैंड साइड में क्या है, सिक्सटीन है। तो इस प्रकार सिक्स है वो नॉट इक्वल टू सिक्सटीन है, यानी लेफ्ट हैंड साइड बराबर है नहीं है राइट हैंड साइड के। तो इस प्रकार ये बिंदु इस रेखा के समीकरण को भी संतुष्ट नहीं करता। इस प्रकार ये जो बिंदु है ऑप्शन सी में दी गई रेखा के समीकरण को ही संतुष्ट करता है। इस प्रकार ऑप्शन सी बिल्कुल सही है। तो इस प्रकार हमने क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व को सॉल्व किया। आइए अब हम क्वेश्चन नंबर थर्टीन को सॉल्व करते हैं। Question number thirteen, question number thirteen में है, यदि किसी घनाभ का आयतन three x square minus twelve x है तो इसकी विमाओं के लिए संभव व्यंजक हैं। अब हमने इसकी विमाओं के लिए संभव व्यंजक ज्ञात करना है। तो अब हम इसके गुणनखंड करते हैं। तो देखिए three x square minus twelve x है, इसमें से थ्री एक्स कॉमन आ रहा है, थ्री एक्स यहाँ पे क्या रह गया, एक्स यहाँ पर रह गया माइनस फोर। तो इस प्रकार अब ये जो है इसमें तीन हमारे पास संभव व्यंजक बने हैं, एक क्या है थ्री, दूसरा हमारे पास एक्स है और तीसरा हमारे पास क्या है एक्स माइनस फोर है। जब हम इन तीनों विमाओं की मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, आयतन मिलेगा, और यही ये दिया गया है। तो इस प्रकार जिस घनाभ का आयतन ये है उसके जो विमाओं के लिए जो संभव व्यंजक है वो थ्री एक्स और एक्स माइनस फोर है। यह जो मान है वो ऑप्शन बी में थ्री है, एक्स माइनस फोर है और एक्स है। तो इस प्रकार ऑप्शन बी बिल्कुल सही है। तो इस प्रकार हमने क्वेश्चन नंबर थर्टीन को सॉल्व किया। आइए अब हम क्वेश्चन नंबर फोर्टीन को सॉल्व करते हैं। तो question number fourteen, question number fourteen में बिंदु फाइव माइनस सेवन कौन से चतुर्थांश में है। अब हमें बताना है कि ये बिंदु कौन से चतुर्थांश में है। तो इस बिंदु में x जो निर्देशांक है वो पॉजिटिव है और y निर्देशांक क्या है, नेगेटिव है। तो हम जानते हैं किसी बिंदु में x निर्देशांक पॉजिटिव हो और वाई निर्देशांक नेगेटिव हो तो वो फोर्थ क्वाड्रेंट में यानी चतुर्थ चतुर्थांश में स्थित होता है। इस प्रकार ये जो बिंदु है वह चतुर्थ चतुर्थांश में स्थित है। तो इस प्रकार हमने क्वेश्चन नंबर 14 को सॉल्व किया। आइए अब हम क्वेश्चन नंबर 15 को सॉल्व करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 15, तो क्वेश्चन नंबर 15 में है बिंदु जीरो जीरो जहाँ एक्स और वाई एक्स परस्पर प्रतिच्छेद करते हैं उसे कहते हैं। तो इस प्रकार जहाँ एक्स अक्ष और वाई अक्ष जहाँ परस्पर प्रतिच्छेद करते हैं वो बिंदु जीरो जीरो होता है और इस बिंदु को हम मूल बिंदु कहते हैं। तो इस प्रकार इसे क्या कहेंगे, मूल बिंदु। तो इस प्रकार हमने क्वेश्चन नंबर 15 को सॉल्व किया। आइए अब हम क्वेश्चन नंबर 16 को सॉल्व करते हैं। Question number 16, question number 16 में बिंदु माइनस फोर माइनस थ्री का भुज और कोटि क्या है। तो भुज होता है वो एक्स निर्देशांक होता है और कोटि जो होता है वो वाई निर्देशांक होता है। तो इस बिंदु में एक्स निर्देशांक क्या है, माइनस फोर है। तो इस प्रकार भुज हमारे पास माइनस फोर है और वाई निर्देशांक क्या है हमारे पास माइनस थ्री है, कोटि क्या है माइनस थ्री है। इस प्रकार इस बिंदु में भुज है वो माइनस फोर है और कोटि है वो माइनस थ्री है। तो भुज को इंग्लिश में एब्सिसा कहते हैं और कोटि को इंग्लिश में ऑर्डिनेट कहते हैं। तो इस बिंदु में एब्सिसा जो है वो माइनस फोर है और ऑर्डिनेट है वो माइनस थ्री है। यह जो मान है वो ऑप्शन ए में दिया गया है। ए में क्या है, x is equal to minus four और y is equal to minus three है। तो इस प्रकार ऑप्शन ए बिल्कुल सही है। तो इस प्रकार हमने क्वेश्चन नंबर 16 को सॉल्व किया। आइए अब हम क्वेश्चन नंबर 17 को सॉल्व करते हैं। तो question number 17, question number 17, question number 17 में है बिंदुओं zero zero, zero two, two two और टू जीरो को मिलाने पर कौन सी आकृति प्राप्त होती है। तो अब हम इन चारों बिंदुओं को मिला करके देखते हैं कि इनसे कौन सी आकृति हमें प्राप्त होगी। उसके लिए हम एक्स एक्स और वाई एक्स खींचते हैं। तो ये हमारे पास एक्स एक्स है और ये हमारे पास क्या है, वाई एक्स है। इस पे हम बिंदु, इसमें एक्स का जो मान है वो 2 तक है तो हम 2 तक ले लेते हैं। ये हमारे पास 1 और ये कितना हो गया, 2 हो गया। यहाँ पर क्या है, 0 है। इसी प्रकार वाई का मान भी अधिकतम 2 है तो ये हमारे पास 1 और ये 2 हो गए। अब हम इसको हम देखते हैं, ये जो बिंदु कौन सा है, ये बिंदु 0 0 है, यानी ये 0 0 के लिए बिंदु हमारे पास ये हो गया। फिर हमारे पास 0 2, यानी x का मान 0 और y का मान 2 है, तो ये बिंदु है वो वाई अक्ष पर होता है, तो वो बिंदु ये है। तो यहाँ पर इस, इस बिंदु के निर्देशांक है वो 0 और 2 है। तो इस प्रकार ये बिंदु हमने ज्ञात किया। फिर हमारे पास है 2 2, तो 2 2 यहाँ पर होगा, x का मान 2 और y का मान 2, तो देखिए ये हमारे पास आएगा। तो इस प्रकार इस बिंदु के निर्देशांक हैं वो हमारे पास है 2 2 यानी 2 2 है। और फिर हमारे पास है टू जीरो, तो टू जीरो ये रहा। तो x का मान टू और y का मान जीरो, तो इस बिंदु के निर्देशांक टू जीरो है। तो इस प्रकार देखिए इन चारों बिंदुओं को मिलाने से हमें ये आकृति मिली है। तो इस आकृति की हम लंबाई चौड़ाई देखते हैं। तो लंबाई क्या है इसकी, दो मात्रक है, और चौड़ाई भी क्या है इसकी, दो मात्रक है। तो इस प्रकार लंबाई और चौड़ाई क्या है, बराबर है। तो जिस आकृति की लंबाई और चौड़ाई बराबर हो वो आकृति वर्ग होती है। इस प्रकार इन चारों बिंदुओं को मिलाने से जो हमें आकृति प्राप्त होगी वो क्या होगी, वर्ग होगी। ये ऑप्शन ए में दिया गया है, इस प्रकार ऑप्शन ए बिल्कुल सही है। तो इस प्रकार हमने क्वेश्चन नंबर सेवनटीन को सॉल्व किया। आइए अब हम क्वेश्चन नंबर एटीन को सॉल्व करते हैं। तो question number eighteen, question number eighteen में त्रिभुज की किन्हीं दो भुजाओं का योग तीसरी भुजा से होता है। तो त्रिभुज की किन्हीं दो भुजाओं का योग तीसरी भुजा से बड़ा होता है। तो यानी जो दो भुजाओं का योग है वो तीसरी भुजा से क्या होता है, बड़ा होता है। तो इस प्रकार हमने क्वेश्चन नंबर एटीन को सॉल्व किया। आइए अब हम क्वेश्चन नंबर नाइनटीन को सॉल्व करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, एक आयत के विकर्ण होते हैं। तो एक आयत के जो विकर्ण हैं वो बराबर होते हैं और साथ में क्या होते हैं, वो परस्पर समद्विभाजित भी करते हैं। तो इस प्रकार एक आयत के विकर्ण बराबर होते हैं और परस्पर समद्विभाजित भी करते हैं। तो इस प्रकार हमने क्वेश्चन नंबर नाइनटीन को सॉल्व किया। आइए अब हम क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी को सॉल्व करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, यदि किसी चतुर्भुज के विकर्ण परस्पर समकोण पर प्रतिच्छेद करे तो यह आकृति क्या होगी। इस प्रकार दिए गए चारों ऑप्शंस में हमें वो आकृति बतानी है जिसके विकर्ण परस्पर समकोण पर प्रतिच्छेद करें। ऑप्शन ए में हमारे पास समांतर चतुर्भुज, तो समांतर चतुर्भुज के विकर्ण परस्पर समद्विभाजित करते हैं लेकिन समकोण पर नहीं करते। और ऑप्शन बी में है वर्ग, तो वर्ग के जो विकर्ण हैं वो बराबर होते हैं और परस्पर समकोण पर प्रतिच्छेद करते हैं। इस प्रकार वर्ग के जो विकर्ण हैं वो परस्पर समकोण पर प्रतिच्छेद करते हैं। तो इस प्रकार ऑप्शन बी बिल्कुल सही है। अब हम ऑप्शन सी देखते हैं। तो सी में है समचतुर्भुज, तो समचतुर्भुज के विकर्ण भी परस्पर समकोण पर प्रतिच्छेद करते हैं लेकिन वो बराबर नहीं होते। क्वेश्चन में केवल हमारे से ये दिया गया है कि विकर्ण परस्पर समकोण पर प्रतिच्छेद करें। तो इस प्रकार समचतुर्भुज के भी विकर्ण परस्पर समकोण पर प्रतिच्छेद करते हैं। तो इस प्रकार इसका ऑप्शन सी भी बिल्कुल सही है। ऑप्शन डी है समलंब, तो समलंब के जो विकर्ण है वो परस्पर समकोण पर प्रतिच्छेद नहीं करते। तो इस प्रकार क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में ऑप्शन बी और ऑप्शन सी दोनों सही है। यदि आप दोनों में से एक ऑप्शन भी आप आंसर में दे करके आएंगे तो भी आपका आंसर सही माना जाएगा। तो इस प्रकार हमने क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी को सॉल्व किया। तो उम्मीद है इस वीडियो में समझाए गए Class9th Mathematics के सेक्शन ए के क्वेश्चन नंबर 11 टू 20 आपको समझ में आए हैं। बाकी क्वेश्चन के सॉल्यूशन को देखने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Playlist दी गई है, वहां पर आप वीडियो के लिंक ओपन करके बाकी क्वेश्चन के सॉल्यूशन को समझ सकते हैं। यदि ये वीडियो आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए और ऐसे ही वीडियो प्राप्त करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर ऑल को सेलेक्ट कीजिए ताकि नए वीडियो आने पर आपको नोटिफिकेशन प्राप्त हो सके। धन्यवाद।